यूट्यूब फैमिली, एक बार फिर से आप सभी का मोस्ट वेलकम है हमारे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है SUCCESS MANTRA BY DEEPAK RAI sir. आज भी मैं आपके लिए टॉप थर्टी क्वेश्चन जो है जीएस से रिलेटेड लेकर के आई हूँ, तो इस वीडियो को आप एंड तक देखिएगा। और साथ ही साथ मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ कि हमारे चैनल पर जितने भी वीडियोस आ रही हैं, सारे के सारे स्टूडेंट्स जो हैं इस बात का कमेंट कर रहे हैं कि मैम एग्जाम नहीं होगा, आप क्यों पढ़ा रहे हैं हमें, आप किस चीज़ के लिए पढ़ा रहे हैं, इतना टाइम लग रहा है। तो हम आपको एक बात बता दें कि एग्ज़ाम आज नहीं तो चाहे कुछ टाइम बाद होगा, बट एग्ज़ाम होगा ज़रूर। और हम यह ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि अगर फॉर्म मतलब फॉर्म आएगा या एग्ज़ाम होगा तभी हम उस चीज़ की प्रिपरेशन करेंगे। हमें अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू करनी है। एग्ज़ाम चाहे जब आए हम उसके लिए हमें रेडी रहना है। तो बिल्कुल भी मेरा एक सजेशन है कि आप जो है अपनी प्रिपरेशन को बिल्कुल भी ब्रेक मत करिए, अपनी प्रिपरेशन आप कंटिन्यू रखिए। फिर एग्ज़ाम चाहे जब गवर्नमेंट लेगी हम जो है अपने लिए प्रिपेयर रहेंगे। तो आई थिंक कि आप हमारे सजेशन को मानेंगे और अपनी प्रिपरेशन को आप बेहतर बनाएंगे। तो चलिए आज की हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आज की वीडियो में आपके लिए कैसे क्वेश्चंस हैं। क्वेश्चन नंबर वन है आपके स्क्रीन पर, अभ्रक के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? अगर हम बात करें अभ्रक की तो आपको बताना है कि भारत का विश्व में कौन सा स्थान है, प्रथम, द्वितीय, तृतीय या फिर चतुर्थ। तो आपको याद रखना है कि अभ्रक के उत्पादन में भारत का प्रथम स्थान है। ठीक है, भारत जो है विश्व का लगभग साठ परसेंट, कितना? भारत जो है विश्व का लगभग साठ परसेंट अभ्रक का उत्पादन करती है और अभ्रक उत्पादन में भारत का प्रथम स्थान है। अगर हम बात करें अभ्रक के प्रकार की तो अभ्रक के तीन प्रकार होते हैं। मेनली अभ्रक के तीन प्रकार हैं, कौन कौन से? रूबी अभ्रक, मस्कोबाइट और बामोटाइट अभ्रक। ठीक है, और साथ ही साथ अगर हम बात करें कि भारत में ये कहाँ कहाँ मिलता है तो आपको या, याद रखना है कि अभ्रक जो है मुख्य रूप से झारखंड, आंध्र प्रदेश एवं राजस्थान जैसे राज्यों में पाया जाता है। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर question number second. Question number second आपसे कह रहा है कि भारत में सर्वाधिक भारत में सर्वाधिक लौह उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? ओडिशा, पश्चिम बंगाल या फिर कर्नाटक। तो आपको बताना है इसका सही जवाब। भारत में सबसे ज़्यादा लौह उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? आपको याद रखना है option number A Odisha. Odisha जो है सबसे ज़्यादा लौह उत्पादन करती है। और आपको मैं बताऊं कि ओडिशा जो है वो भारत का लगभग फिफ्टी पॉइंट एट फाइव परसेंट, कितना? लगभग फिफ्टी पॉइंट एट फाइव से ज़्यादा लोहा पैदा करती है। इस वजह से ये फर्स्ट रैंक पर है। और यहाँ पर किस किस्म का लोहा का प्राप्त होता है? तो उड़ीसा में हेमेटाइट और मैग्नेटाइट किस्म का लोहा पाया जाता है। ठीक है, और सबसे ज़्यादा अगर हम संचित भंडार की बात करें कि लोहे का सबसे ज़्यादा संचित भंडार कहाँ पे, तो वो कर्नाटक में है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर question number third. Question number third आपसे कह रहा है कागज निर्माण की विधि का सर्वप्रथम विकास कौन से देश में हुआ? अगर हम बात करें कागज निर्माण की विधि का तो सबसे पहले इसका विकास कौन से देश में हुआ है ये आपको बताना है। भारत, चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका। ठीक है, तो इन तीनों ऑप्शन में से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कागज निर्माण की विधि का सर्वप्रथम विकास कौन से देश में हुआ है? चीन में हुआ है। ओके, और अगर हम बात करें कि कब हुआ है, तो कागज निर्माण की विधि का जो विकास है वो सर्वप्रथम 300 बीसी में हुआ था। कब? 300 बीसी में इसका सबसे पहले विकास हुआ था। और अगर हम बात करें इंडिया की, तो भारत में कागज का पहला कारखाना 1716 ईस्वी में, कब? 1716 ईस्वी में चेन्नई तमिलनाडु में खोला गया है, ठीक है। आई होप कि ये क्वेश्चन आपका क्लियर होगा। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर question number four. Question number four आपसे कह रहा है कि खनिज आधारित उद्योग कौन से हैं। खनिज के ऊपर अगर हम बात करें कि खनिज आधारित उद्योग कौन से हैं, ये आपको बताना है। लोहा, एल्यूमिनियम, पेट्रोलियम या फिर उपयुक्त सभी। तो आपको बताना है इसका राइट आंसर, और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी, क्योंकि खनिज आधारित उद्योग में लोहा, एल्यूमिनियम, पेट्रोलियम ये सारी चीज़ें आती हैं, ठीक है। और साथ ही साथ इसमें और कौन कौन सी चीज़ें आती हैं, तो बात कर लें अगर हम लौह इस्पात की, एल्यूमिनियम, तांबा, पेट्रोलियम, ये सारी चीज़ें हैं खनिज आधारित उद्योग हैं। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने question number five. Question number five आपसे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कच्चे माल पर आधारित उद्योग नहीं है। अगर हम बात करें कि इन चारों ऑप्शन में से कच्चे माल पर आधारित उद्योग कौन सा नहीं है, ये आपको बताना है। तो कृषि आधारित उद्योग, खनिज आधारित उद्योग, पशु आधारित उद्योग और या फिर निजी क्षेत्र के उद्योग। तो आप याद रखिए क्योंकि जो निजी क्षेत्र के उद्योग होते हैं वो जो है कच्चे माल पर आधारित उद्योग नहीं होते हैं। और अगर हम बात करें कि कच्चे माल पर आधारित उद्योग कौन से होते हैं, तो कृषि आधारित उद्योग, वन आधारित जितने भी उद्योग होते हैं, पशु आधारित, ये सारी चीज़ें जो होती हैं वो कच्चे माल पर आधारित होती हैं। लेकिन जो निजी क्षेत्र होता है वो उद्योग के स्वामित्व के आधार पर उद्योग होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने question number six. Question number six आपसे कह रहा है, आपको मैच दिया हुआ है, आपको मिलान करना है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, यानी इसमें से कौन सा मिलान है जो गलत है। क्या राउरकेला जर्मनी की सहायता से बनाया गया है, भिलाई रूस की सहायता से, दुर्गापुर स्पेन की सहायता से। अब आपको बताना है इसमें से गलत कौन सा है। तो आप याद रखिए ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा। जो दुर्गापुर है वो स्पेन की सहायता से नहीं बना है, बल्कि किसकी सहायता से बना है, ब्रिटेन की सहायता से बना है, ठीक है। दुर्गापुर का जो है वो ब्रिटेन की सहायता से बना है, ना कि स्पेन की सहायता से बना है। और अगर हम बात करें दुर्गापुर इस्पात संयंत्र उद्योग कब बना है, तो वो भी आप याद रखिए 1962 में बना है। किसकी हेल्प से बना है, ब्रिटेन की हेल्प से बना हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, question number seven. Question number seven है आपकी स्क्रीन पर, भारत सरकार द्वारा नवीन औद्योगिक नीति की घोषणा कब की गई थी? भारत सरकार के द्वारा जो भी नवीन औद्योगिक नीति है उसकी घोषणा कब की गई थी? 24 जुलाई 1991, 2 अगस्त 1991 या फिर 15 अगस्त 1992। तो आप याद रखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, 24 जुलाई 1991 is the right answer. Bharat सरकार के द्वारा नवीन औद्योगिक नीति की जो शुरुआत की गई थी, घोषणा की गई थी, वो कब की गई थी? 24 जुलाई 1991 को। और किस प्रधानमंत्री के द्वारा की गई थी? तो पीवी नरसिम्हा राय के राव के द्वारा। किसके द्वारा? पीवी नरसिम्हा राव के द्वारा 24 जुलाई 1991 में इसकी घोषणा की गई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, Question number eight, question number eight आपसे कह रहा है कि प्रथम जूट मिल की स्थापना कब की गई थी? प्रथम जूट मिल की स्थापना कब की गई थी ये आपको बताना है। 1755 ईस्वी, 1855 ईस्वी, 1965 ईस्वी या फिर 1970 ईस्वी। तो आप याद रखिए कि पहले जूट मिल की स्थापना कब की गई थी? 1855 ईस्वी में की गई थी। और अगर हम बात करें कि पहले जूट मिल की स्थापना किस स्थान पर की गई थी, तो वो भी आप याद रखिए कि कोलकाता के पास। कहाँ पे? कोलकाता के पास एक जगह पड़ती है रिसरा नाम की। किस नाम की? रिसरा नाम की। तो कोलकाता के पास में एक रिसरा नाम की जगह है, वहां पर पहले जूट मिल की स्थापना की गई थी। और आपको टाइम याद रखना है 1855 ईस्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, question number nine. Question number nine आपसे कह रहा है चाय, कॉफी तथा मसालों की खेती के लिए उपयुक्त मृदा कौन सी होती है? आपसे पूछा जा रहा है कि चाय, कॉफी या मसालों के उत्पादन के लिए कौन सी मिट्टी जो है सबसे ज़्यादा उपयुक्त होती है। ऑप्शन दिया हुआ है लाल मृदा, लैटेराइट मृदा या फिर पर्वतीय मृदा। तो आप याद रखिए कि चाय, कॉफ़ी और मसालों की खेती के लिए लैटेराइट मृदा जो है सबसे ज़्यादा उपयुक्त होती है। अगर हम बात करें लैटेराइट मृदा की, तो जो लैटेराइट मिट्टी होती है वो प्रायः 200 सेंटीमीटर, कितनी? प्रायः 200 सेंटीमीटर से ज़्यादा वर्षा वाले स्थान पर ही पाई जाती है। और ये चाय, कॉफ़ी और मसालों की खेती के लिए सबसे ज़्यादा उपयुक्त मृदा मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, question number ten. Question number ten आपसे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी में सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती है? कौन सी ऐसी मिट्टी है जिसमें सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती है, ये आपको बताना है। लैटेराइट मृदा, लाल मृदा या फिर काली मृदा। तो आप याद रखिए कि जो काली मृदा होती है उस मिट्टी में सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती है। क्यों? क्योंकि जो काली मिट्टी का निर्माण होता है वो ज्वालामुखी विस्फोट से जितने भी लावा निकलते हैं उसके ठंडे होने की वजह से होता है। इस वजह से इसमें जो है सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती है। इस मिट्टी की एक और खास बात होती है कि इस मिट्टी में नमी रोकने की क्षमता पाई जाती है, यानी ये जो है मॉइस्चराइजेशन को रोकता है। और अगर हम काली मिट्टी की और एक चीज़ बात करें तो कभी-कभी पूछा जाता है कि काली मिट्टी किसके लिए सबसे ज़्यादा उपयुक्त है, तो वो भी आप याद रखिए कि काली मिट्टी कपास के उत्पादन के लिए सबसे ज़्यादा अच्छा माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, question number eleven. Question number eleven आपसे कह रहा है कि लाल मृदा किस राज्य में नहीं पाई जाती है? लाल मृदा इन चारों ऑप्शन में से किस राज्य में नहीं पाई जाती है? छत्तीसगढ़, तमिलनाडु, मणिपुर या फिर असम। तो आप याद रखिए कि लाल मृदा जो है असम में नहीं पाई जाती है। ठीक है, असम में कौन सी मृदा पाई जाती है हम उसकी बात कर ले तो असम में जलोढ़ मृदा पाई जाती है। कौन सी? असम में आपकी जलोढ़ मृदा पाई जाती है। बाकी छत्तीसगढ़, तमिलनाडु, मणिपुर, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, इन सारी जगहों पर कौन सी मृदा? लाल मृदा पाई जाती है। असम में जलोढ़ मृदा पाई जाती है। तो I hope कि ये क्वेश्चन आपको क्लियर होगा।
आगे बढ़ने से पहले हम आपको एक बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन देना चाहेंगे जो Unacademy की तरफ से है। Unacademy आप जानते हैं कि इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर आप जो है UPPSC और UPSSSC कैटेगरी की सबसे बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं और Unacademy आपको सारे एडवांटेजेस प्रोवाइड करता है जिससे आपकी तैयारी और बेहतर बन सके। अगर हम बात करें Unacademy के एडवांटेजेस की तो यहाँ पर आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है इंडिया के बेस्ट एजुकेटर से पढ़ने का और साथ ही साथ इसकी एक स्पेशल थिंग होती है कि आप इसको कहीं भी कभी भी अपने जो है लाइव और रिकॉर्डेड सेशन देख सकते हैं। अनलिमिटेड क्विजेस इसमें होते हैं, आपको स्टडी मटेरियल पीडीएफ फॉर्मेट में मिलता है, यानी Unacademy आपको वो हर फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहा है जिसकी आपको ज़रूरत है अपनी प्रिपरेशन को बेहतर बनाने की। और अगर आप Unacademy पर जो है लेना चाहते हैं, अपना जो है बैच पूरा पढ़ना चाहते हैं, तो बिल्कुल भी लेट मत करिए क्योंकि इसके प्राइजेस बहुत ही जल्दी बढ़ने वाले हैं, इसके प्राइजेस हाइक होने वाले हैं। तो अगर आप Unacademy के लिए इंटरेस्टेड हैं तो अभी जाइए और इस पर जो है अपना एडमिशन लीजिए और साथ ही साथ जो है रेफरल कोड SUCCESSMANTRA यूज़ करना बिल्कुल मत भूलिएगा क्योंकि SUCCESS MANTRA जैसे ही आप रेफरल कोड लगाएंगे आपको वहाँ पर टेन परसेंट डिस्काउंट देखने को मिलेगा। तो अगर आप Unacademy के लिए इंटरेस्टेड हो बिल्कुल जाइए और अभी लीजिए। और अगर हम बात करें फ़ी क्राइटेरिया की तो बारह महीने का आपको वैसे पड़ेगा नौ हज़ार तीन सौ पचास, लेकिन अगर आप हमारा SUCCESS MANTRA का रेफरल कोड लगाएंगे तो आपको ये नौ हज़ार तीन सौ पचास की चीज़ आठ हज़ार चार सौ पंद्रह में मिलेगी, यानी लगभग टेन परसेंट का डिस्काउंट आपको देखने को मिलेगा। तो अगर आप अभी इंटरेस्टेड हैं तो हमारे SUCCESS MANTRA रेफरल कोड का यूज़ ज़रूर करिए फॉर टेन परसेंट डिस्काउंट। ठीक है, बढ़ते हैं अपने अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, काली मृदा नहीं पाई जाती है। काली मिट्टी इन चारों ऑप्शन में से कहाँ नहीं पाई जाती है ये आपको बताना है। महाराष्ट्र, गुजरात, केरल या फिर तमिलनाडु, इसमें से कौन सा राइट आंसर है जिसमें कि काली मिट्टी नहीं पाई जाती है? तो आप याद रखिए कि केरल में काली मृदा नहीं पाई जाती है। भारत में काली मिट्टी जो है महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, पश्चिम मध्य प्रदेश, दक्षिण राजस्थान, इन सारी जगहों पर पाई जाती है। लेकिन केरल में कौन सी मृदा पाई जाती है? काली मृदा न मिलकर वहाँ पे कौन सी होती है? लेटेराइट मिट्टी मिलती है। कौन सी? लेटेराइट मिट्टी मिलती है। तो I hope कि आपको ये क्वेश्चन क्लियर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ पर स्थित है? अगर हम बात करें ग्रेट बैरियर रीफ तो ये कहाँ पर स्थित है ये आपको बताना है। प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, भूमध्य महासागर या फिर अटलांटिक महासागर। तो आप याद रखिए कि ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ पर स्थित है? प्रशांत महासागर में स्थित है। और ग्रेट बैरियर रीफ जो कहाँ पर है? ऑस्ट्रेलिया के उत्तर पूर्वी तट पर पाया जाता है और ये विश्व की सबसे बड़ी मूंगे की चट्टान भी कही जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, पीट मृदा मुख्यतः कहाँ पाई जाती है? पीट मृदा मुख्यतः कहाँ पाई जाती है? पंजाब, राजस्थान, केरल या फिर उत्तर प्रदेश। तो आप याद रखिए कि जो पीट मृदा होती है वो कहाँ पर पाई जाती है? केरल में पाई जाती है। और अगर हम बात करें पीट मृदा की क्या होती है, तो मिट्टी के ऊपरी जो परत होती है जिस पर जो है वनस्पति की परत जमी होती है उसे हम पीट कहते हैं। और इसीलिए आपसे पूछा है कि पीट मृदा कहाँ कहाँ पाई जाती है, तो आप इसका राइट आंसर याद रखिए, केरल में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, सामान्यतया ईंट बनाने के लिए सबसे अधिक उपयोग कौन सी मिट्टी का होता है? अगर हम बात करें कि ईंट के लिए सबसे ज़्यादा कौन सी मिट्टी का यूज़ करते हैं, ये आपको बताना है, लेटेराइट मृदा, काली मृदा या फिर लाल मृदा। तो आप याद रखिए कि सामान्यतः ईंट बनाने के लिए हम लेटेराइट मिट्टी का प्रयोग करते हैं, ठीक है। और लेटेराइट जो है वो लैटिन भाषा के लेटर शब्द से लिया गया है। किससे? लैटिन भाषा के लेटर शब्द से लिया गया है और जिसका अर्थ ईंट होता है। इसकी अगर हिंदी हम करें कि इस भाषा में कि लेटर को क्या कहते हैं, तो इसका अर्थ क्या होता है, ईंट होता है, ठीक है। और इससे आप याद रख सकते हैं कि लेटेराइट मिट्टी से हम सामान्यतः ईंट के लिए प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, मानसून का प्रत्यावर्तन काल कौन सा है? नवंबर से दिसंबर और या फिर जनवरी से फरवरी, सितंबर से अक्टूबर। तो आप याद रखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, मानसून का प्रत्यावर्तन जो है सितंबर से अक्टूबर के बीच होता है, ठीक है। और जो ये अवधि होती है सितंबर से अक्टूबर की, वो किसकी होती है? शरद ऋतु की होती है और इसी को क्या कहते हैं, मानसून का प्रत्यावर्तन काल कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, भारत में वर्षा ऋतु का काल है। भारत में वर्षा ऋतु का काल आपको बताना है, कब से कब तक का है? मध्य जून से अगस्त का, मध्य सितंबर से नवंबर का, मध्य मार्च से जून का या फिर मध्य जनवरी से मार्च का। तो आप याद रखिए कि वर्षा ऋतु का काल कब से कब तक होता है, मध्य जून से अगस्त का होता है। इसी बीच जो है हमारे यहाँ वर्षा ऋतु होती है भारत में, तो इसका जो टाइम है वो कब से कब तक है, मध्य जून से अगस्त का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, सूर्य के कर्क रेखा पर लंबवत चमकने से उत्तर भारत के तापमान में क्या परिवर्तन होता है, ये आपको बताना है। क्या जो है तापमान में वृद्धि होती है या तापमान में कमी होती है या फिर तापमान में वृद्धि एवं कमी दोनों होती है। तो आप याद रखिए कि सूर्य के कर्क रेखा पर लंबवत चमकने की वजह से उत्तर भारत के तापमान में क्या होती है, वृद्धि होती है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। और अगर हम बात करें कि सूर्य के कर्क आ, आ, मतलब कि कौन सा दिन होता है जो उत्तरी गोलार्ध में सबसे लंबा होता है, तो आप याद रखिए कि 21 जून जो होता है वो उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन माना जाता है, ठीक है, और सबसे छोटी रात मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, भारतीय मौसम विभाग द्वारा भारतीय जलवायु को कितनी ऋतुओं में विभाजित किया गया है? भारतीय मौसम विभाग के द्वारा भारतीय ऋतु को कितने जो है ऋतुओं में विभाजित किया गया है, ये आपसे पूछा है, दो, पाँच या फिर चार। तो आप याद रखिए कि भारतीय मौसम विभाग द्वारा भारतीय जलवायु को चार ऋतुओं में विभाजित किया गया है, वो भी कौन कौन सी है, सर्दी, गर्मी, वर्षा और शरद ऋतु, ये चारों आपके सीजन्स हैं। और अब आते हैं हम अपने वीडियो के सबसे लास्ट क्वेश्चन पे। सबसे लास्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि भारत में वार्षिक वर्षा का औसत कितना है, यानी आपसे सेंटीमीटर में पूछ रहा है कि वार्षिक वर्षा का जो औसत है वो कितना है। तो आपको बताना है नब्बे सेंटीमीटर, सौ सेंटीमीटर, डेढ़ सौ सेंटीमीटर यानी एक सौ पचास सेंटीमीटर और एक सौ अट्ठारह सेंटीमीटर। इनमें से राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो भारत में वार्षिक वर्षा का जो औसत है वो 118 सेंटीमीटर है। कितना है? 118 सेंटीमीटर है। और अगर हम बात करें कि सबसे ज़्यादा वर्षा वाला स्थान भारत में कहाँ है, तो वो आप याद रखिए मौसिनराम में। और मौसिनराम में कितना सेंटीमीटर होता है? 1300 सेंटीमीटर होता है। कितना? 1300 सेंटीमीटर वर्षा होती है। और सबसे कम कहाँ होती है? तो सबसे कम होती है थार मरुस्थल में, जो कि जैसलमेर में। और जैसलमेर में कितनी होती है? लगभग 5 सेंटीमीटर। अब आप देख सकते हैं ये ज़्यादा है, ये कम है, और ये जो है आपका ये एवरेज है, ठीक है। वार्षिक वर्षा का औसत पूछा है। ये थे आज की आपकी वीडियो के कुछ क्वेश्चंस जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं GK और GS में। आज हमने जो है मिट्टी और वर्षा के बारे में ज़्यादातर क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए और साथ ही साथ हम, हम आपको सजेस्ट करना चाहेंगे कि प्लीज़ आप अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखिए, अब बिल्कुल भी ब्रेक मत करिए। गवर्नमेंट क्या कर रही है, गवर्नमेंट क्या डिसीजन लेगी, वो आप गवर्नमेंट का काम है, आप गवर्नमेंट पर छोड़ दीजिए। लेकिन हमारा आपका काम पढ़ाई करना है, तो हम आप पढ़ाई पर फोकस करते हैं, बाकी जो भी डिसीजन आएंगे वो सामने आएंगे। उस चक्कर में अपनी पढ़ाई को ब्रेक करके हम बिल्कुल भी इसके लिए लापरवाही नहीं करेंगे। साथ ही साथ हमारा सजेशन है कि आप अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखिए एंड आपको हमारे चैनल के माध्यम से सारी प्रिपरेशन करवाई जा रही है, तो अपनी पढ़ाई को आप कंटिन्यू करिए। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो पे, और तब तक के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें। और साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और अगर हमारे टेलीग्राम चैनल से आप अभी तक नहीं जुड़े तो हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइएगा। वहाँ पर आपको हमारी वीडियो के नोटिफिकेशंस और साथ ही साथ जो भी इंफॉर्मेशन अपडेट होती रहती है वो हम आपको देते रहते हैं। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।